और मेरे सहयोगी कुंदन आप भी प्लीज मंच पर आए, जो मेरे साथ इस पैनल में चर्चा के पहलू को आगे बढ़ाएंगे। जो विभाग हैं मंत्री गणेश जोशी, जोशी जी के पास, उन्हीं सभी विभागों के बारे में चर्चा करेंगे। Over to you Kundan.
शुक्रिया आकांक्षा। गणेश जोशी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस मंच पर। devbhoomi, vikas ki devbhoomi कार्यक्रम है और vikas ki devbhoomi में आपके विभाग के मंत्रालय के vikas का जिक्र बेहद ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपके पास जो कृषि एवं उद्यान विभाग है उसके vikas की बात, उसके vikas की बात कर लेते हैं, क्योंकि इस क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों को अगर आप आगे ले जाते हैं तो vikas की रफ्तार बहुत तेज़ हो जाती है, प्रदेश के vikas की रफ्तार। तो इसके लिए आप, आपके विभाग की आपकी प्लानिंग क्या है सर, सबसे पहले समझना चाहेंगे।
देखिए, आज उत्तराखंड में छः लाख अड़तीस हज़ार हेक्टेयर में कृषि की खेती होती है
जी,
जिसमें दो लाख चौरानवे हज़ार हेक्टेयर हमारा मैदानी क्षेत्र, जिसमें देहरादून का तराई का क्षेत्र, नीचे का क्षेत्र, हरिद्वार, उधम सिंह नगर, नैनीताल का नीचे का क्षेत्र और तीन लाख चौवालीस हज़ार हेक्टेयर पर्वतीय क्षेत्र है, जहां हमारे तराई के क्षेत्र में गेहूं, चावल, सोयाबीन आदि फसलें होती हैं, वहीं पहाड़ी क्षेत्रों में मिलेट्स, क्योंकि वर्ष 2023 को माननीय प्रधानमंत्री जी ने मिलेट्स ईयर्स घोषित किया था और हमारी धामी सरकार ने मिलेट मिशन में तिहत्तर करोड़ रुपए की व्यवस्था हमने उसमें की थी और आज मिलेट्स के बीज पर 50% सेंटर व 30% स्टेट का लगाकर 80% सब्सिडी हम किसानों को दे रहे हैं ताकि लोग अधिक से अधिक मिलेट्स उगाएं, क्योंकि आज मिलेट्स श्री अन्न, जिसको मोदी जी ने नाम दिया है, स्वास्थ्य की दृष्टि से इतना लाभदायक है कि आप डॉक्टर के पास जाएं तो डॉक्टर सबसे पहले आपसे कहता है कि गेहूं खाना छोड़ दो, उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है।
बिल्कुल बिल्कुल जी जी।
और जो उदाहरण के लिए कोई व्यक्ति अगर मडुआ खाएगा तो उसको कभी शुगर नहीं होगी, जो चौलाई खाएगा कभी उसके घुटने में दर्द नहीं होगा। इसलिए हमारी सरकार मिलेट्स मिशन पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है और सबसे ज़्यादा एमएसपी अगर किसी फसल का है तो अड़तीस रुपये छियालीस पैसे मडुए का है।
पहले ये होता था कि हमारा जो किसान होता था, जब मडुआ उगाता था तो उसको उसके उपज का सही दाम नहीं मिलता था। आज हमने ये सुनिश्चित किया है कि किसान को उसके उपज का सही दाम मिले, क्योंकि पहले पहाड़ का किसान, अगर आप पहाड़ में गए होंगे, बहुत गरीब होता है। वो साहूकार से ब्याज पर पैसा लेता था और साहूकार उससे बाईस रुपये चौबीस रुपये किलो मडुआ खरीद कर अगर आगे चौंतीस पैंतीस रुपये बेचता था।
जी जी बिल्कुल।
जहां हम सहकारी समितियों के माध्यम से उसके उत्पाद को हम खरीद रहे हैं, वहीं हमने एक काम और किया है कि हमारे पैंसठ हजार से अधिक स्वयं सहायता समूह हमारे चल रहे हैं, जिसमें पाँच लाख पाँच हजार हमारी बहनें जुड़ी हैं। हमने कहा हमारी समूह की बहनें किसान से मडुआ उसके घर पर जाके खरीदेंगी, एमएसपी पर खरीदेंगी, उसके लिए हम उनको डेढ़ रुपया किलो इंसेंटिव देंगे। उसके दो फायदे होंगे, एक तो किसान को उसके उत्पाद का सही दाम मिलेगा, दूसरा जो हमारी सरकार का संकल्प है कि हम सवा लाख बहनों को लखपति दीदी बनाने का, जहां सेंटर ने तीन करोड़ का टारगेट रखा है, धामी सरकार ने संकल्प लिया है कि 2025 में हमारा राज्य 25 साल का होगा, हम सवा लाख बहनों को लखपति दीदी बनाएंगे। उस दिशा में भी एक ये सार्थक कदम होगा और अभी तक हम बयानवे हजार से अधिक बहनों को लखपति दीदी बना चुके हैं।
जी सर, मैदानी क्षेत्र है जो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ बाढ़ की वजह से किसानों को काफी नुकसान हुआ है पिछले कई सालों में, तो उसकी भरपाई के लिए आपकी क्या प्लानिंग है और आप अभी क्या कर रहे हैं?
देखिए, नहीं नहीं देखिए, सबसे ज़्यादा नुकसान सिर्फ एक जिले हरिद्वार में हुआ है और जो और ये भी कई वर्षों के बाद ऐसी आपदा आई है। मैं खुद वहाँ के 35 गाँवों में मैं व्यक्तिगत रूप से गया था। जो भारत सरकार के मानक हैं, अगर 33% से अधिक नुकसान होता है तो उसे भारत सरकार द्वारा मुआवजा दिया जाता है। लगभग 43 करोड़ से अधिक की धनराशि हमने वहाँ पर वितरित की है। और जो लोग इंश्योरेंस के दायरे में आते हैं, जिन लोगों ने इंश्योरेंस किए हैं, उनको इंश्योरेंस के माध्यम से मदद हमारी सरकार ने की है। और क्योंकि किसान हमारा अन्नदाता है और चाहे हमारी प्रदेश की सरकार है चाहे दिल्ली की सरकार है, किसानों के साथ में खड़ी है।
सर एक और सवाल इसी से जुड़ा हुआ ये है आपसे, क्योंकि अगर ये वाली प्रॉब्लम है तो किसानों के सामने एक जंगली जानवर भी बड़ी प्रॉब्लम है, उनकी फसल को चौपट कर देते हैं, तो इसके लिए क्या कुछ सोचा है आपने?
देखिए, आज फॉरेस्ट के साथ मिलकर बायो फेंसिंग का हम काम कर रहे हैं। हम क्लस्टर बेस्ड खेती पर हम जोर दे रहे हैं और कांटेदार वृक्ष उनके उस पर लगाए जा रहे हैं और ये काम इस वर्ष शुरू हो गया है, क्योंकि पहले इसके लिए भारत सरकार द्वारा पैसा दिया जाता था, भारत सरकार ने उसको देना बंद किया है, तो इसलिए हम फॉरेस्ट विभाग की योजना के माध्यम से उसको क्लब करके उसकी सुरक्षा के लिए हम काम कर रहे हैं।
ठीक है, आपके पास जो विभाग उस पर बातचीत जारी रखेंगे गणेश जोशी जी, लेकिन एक, एक कैबिनेट मंत्री के तौर पर नहीं, एक विधायक के तौर पर मैं सवाल पूछ रहा हूँ। आपके क्षेत्र में ऐसा क्या आप इन्वॉल्वमेंट रहता है कि चुनाव दर चुनाव हम एंटी इनकम्बेंसी की बात करते हैं, लेकिन आपका वोट प्रतिशत बढ़ता रहता है, क्या ऐसा है आप, आपके इलाके में? क्या आपकी लोकप्रियता बढ़ती रहती है, न सिर्फ विधानसभा चुनाव में बल्कि कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज देखें तो लोकसभा चुनाव में भी आपकी जो कॉन्स्टिट्यूंसी है वहाँ से वोट प्रतिशत बढ़ता रहता है?
देखिए, अगर आप जनता के बीच में रहेंगे, उनके दुख दर्द में रहेंगे, देखिए एक बार किसी के सुख में किसी वजह से आप ना जा पाएं,
बिल्कुल।
अगर आप किसी के दुख में खड़े होते हैं, मैं भी आपके आने से पहले मैं एक कोई डेथ हो गई थी, मैं वहाँ पर गया, बॉडी को प्रणाम किया, आने के बाद फिर मुझे नहाना पड़ा, नहा के तुरंत मैं थोड़ा सा इसलिए दो चार मिनट लेट हो गया। तो इसलिए एक तो आदमी को अक्सर देखने में क्या आते हैं, आदमी कोई ग्राम प्रधान बन जाता है या पार्षद बन जाता है या विधायक बन जाता है या मंत्री बन जाता है तो अपनी ज़मीन छोड़ देता है। तो मैं कभी अपनी ज़मीन नहीं छोड़ता हूँ, मैं अपनी जनता के बीच में रहता हूँ।
जी बिल्कुल,
आज भी मेरे से लोग ऐसे मिलते हैं कि जैसे मैं उनके परिवार का, क्योंकि मेरा अपनी विधानसभा के लोगों से कोई नेता या विधायक या मंत्री का रिश्ता नहीं है। शायद उत्तराखंड क्या, शायद हो सकता है देश के अंदर मैं ऐसा विधायक हूँ कि जिसको रक्षाबंधन पर बीस हज़ार बहनें राखी बांधती हैं रक्षाबंधन के अवसर पर।
क्या बात है।
तो ये मेरी ताकत है, मेरी शक्ति है और युवाओं का साथ और वृद्धों का आशीर्वाद। और दूसरा, मैं जिस कॉन्स्टिट्यूंसी में रहता हूँ वहाँ पर पूर्व सैनिक बहुत भारी संख्या में है, करीब छः हज़ार से अधिक पूर्व सैनिक परिवार हैं और मेरी सैनिक पूर्व सैनिक पृष्ठभूमि का भी मुझे लाभ मिलता है। इसीलिए हर बार मैं पहला चुनाव में तीन हज़ार छः सौ वोट से जीता, दूसरा मैं दस हज़ार वोट से जीता, तीसरा मैं साढ़े बारह हज़ार वोट से जीता, चौथा मैं अभी साढ़े पंद्रह हज़ार वोट से जीता और अभी मैं आपके मंच पे कह रहा हूँ कि अगला चुनाव में अट्ठारह हज़ार और इक्कीस हज़ार के बीच में जाऊँगा।
सर, लेकिन लोकसभा चुनाव को लेकर आपकी क्या राय है? इस बार पाँचों सीटों पर क्या लग रहा है परिणाम?
देखिए देखिए लोकसभा का चुनाव और विधानसभा का चुनाव अलग अलग मुद्दों पर लड़ा जाता है। नगर निगम का चुनाव नाली सड़क खंडे का चुनाव होता है, विधानसभा का चुनाव राज्य स्तर के मुद्दों का चुनाव होता है और लोकसभा का चुनाव राष्ट्रीय मुद्दों पर चुनाव लड़ा जाता है। और आज हम सौभाग्यशाली हैं कि हम ऐसे व्यक्ति के नेतृत्व में चुनाव लड़ रहे हैं जिसने भारत का मान विश्व के पटल पर ऊंचा किया है। मुझे अभी एक एग्रीकल्चर कॉन्क्लेव में विदेश जाने का मौका मिला। जब जर्मनी के अंदर एक सौ बासठ देश के डेलीगेट्स वहाँ पर थे और लंच के समय आपस में इंट्रोडक्शन हो रहा था, तो मुझसे एक ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियन का एग्रीकल्चर मिनिस्टर का फ्रॉम वेयर you come, और जब मैंने उसको कहा कि इंडिया, तो उन्होंने कहा नरेंद्र मोदी। आज भारत की पहचान नरेंद्र मोदी जी से होती है। और 10 साल के अंदर मोदी जी ने चाहे सीमा पर बैठे हुए किसान, क्योंकि मुझे कुछ साल देश सेवा करने का मौका मिला, मैं छिहत्तर से लेकर तिरासी तक आर्मी में रहा हूँ।
जी बिल्कुल।
और जब हम कश्मीर में थे, जब पाकिस्तान की तरफ से गोली चलती थी और हम गोली चलाने का ऑर्डर मांगते तो हमें आदेश नहीं था। हमारे पास एलएमजी थी, हमारे पास एमएमजी थी, हमारे पास मोटार थी, हमारे पास अन्य वेपन्स थे, लेकिन आदेश नहीं था। और जब तक वहाँ से आदेश आता था चार पाँच घंटे के बाद, तब तक हमारे कई जवान शहीद हो जाते थे। लेकिन आज फौज के हाथ खुले, अगर वहाँ से एक गोली चलती है तो उसका जवाब गोलों से दिया जाता है। ये काम प्रधानमंत्री जी ने किया है।
उत्तराखंड को तो वीरों की भूमि कहा जाता है, वीरों की भूमि है ये। यहाँ से आ, हर गांव से सेना में आ, जवान जाते हैं, आपने भी सेवा की है।
देखिए,
और सैनिक कल्याण मंत्री के नाते मैं सवाल पूछ रहा हूँ, विपक्ष जो है अग्निवीर योजना को बड़ा आ, मुद्दा बनाता है, आप चूंकि उसी बैकग्राउंड से हैं, आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में पूरे सैनिक आपको वोट देते हैं, तो इसे आप कैसे देखते हैं?
देखिए देखिए सबसे पहले तो मैं कहना चाहता हूँ, मुझे इस बात का फक्र भी है कि हम उस प्रदेश के निवासी हैं जो देश की सेना का 17.5 परसेंट की पूर्ति हमारा उत्तराखंड जैसा छोटा सा राज्य करता है। देश की रक्षा करने वाला हर पांचवा सैनिक हमारे उत्तराखंड से होता है।
बिल्कुल।
आप आंकड़े उठाकर देखिएगा, चाहे फर्स्ट वर्ल्ड वार हो, चाहे सेकंड वर्ल्ड वार हो, चाहे 47 हो, 62 हो, 65 हो, 71 हो, पुलवामा हो, गलवान हो, संसद पर हमला हो, ताज पर हमला हो, कोई ना कोई जवान हमारे उत्तराखंड से शहीद होता है। और जब कोई जवान शहीद होता है, तो मैं थोड़ा आपको पीछे ले जाना चाहूँगा।
अगर शहीदों को सम्मान देने का काम अगर किसी सरकार ने किया है तो तत्कालीन वाजपेयी जी की सरकार ने इसको शुरू किया था, बाद में एक परंपरा बन गई। पहले क्या होता था कि अगर देश की सीमा पर रक्षा करते हुए कोई जवान शहीद हो जाता था तो उसकी डिस्क आइडेंटिटी बेल्ट और राख घर में भेज दी जाती थी और कह दिया जाता था कि आपका बेटा देश की सीमा पर शहीद हो गया। लेकिन पहली बार जब कारगिल का युद्ध हुआ, उस पर हमने विजय प्राप्त की, हमारे सैकड़ों सैनिक उसमें शहीद हुए।
जी जी।
पहली बार उनका पार्थिव शरीर तिरंगे में लपेटकर उनके घर भेजा गया। पूरे सैनिक संस्कार सम्मान के साथ उनका दाह संस्कार किया गया। उनके घर वालों को गैस एजेंसी पेट्रोल देने का काम तत्कालीन सरकार ने किया, वो परंपरा बन गई। और आज हमारी धामी सरकार ने उसमें दो कदम आगे बढ़ते हुए हमने ये सुनिश्चित किया है कि देश की सीमा पर रक्षा करते जो जवान शहीद होगा, चाहे सेना का हो चाहे पैरामिलिट्री फोर्स का हो, उसके परिवार के एक व्यक्ति को नौकरी देने का काम पुष्कर सिंह धामी की सरकार करेगी।
जी।
अभी तक हमने 26 लोगों को इसके माध्यम से उनके परिजनों को नौकरी देने का काम हमने किया है। क्योंकि अक्सर देखने में या
सर, इसी से जुड़ा हुआ मेरा भी एक सवाल आपसे ये है कि सैन्य धाम जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट भी है, आप भी उस पर काम कर रहे हैं, cm dhami भी उस पर काम कर रहे हैं, आप बहुत स्ट्रिक्ट भी हैं उसको लेकर, अभी कहाँ तक उसका निर्माण कार्य हुआ है और कब तक लग रहा है कि पूरा हो जाएगा?
देखिए, सबसे पहले तो मैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की जो परिकल्पना और पुष्कर सिंह धामी जी सरकार का ड्रीम प्रोजेक्ट जिसको पूरा करने का सौभाग्य मुझे प्राप्त हुआ है, आज लगभग बयानबे करोड़ की लागत से एक विशाल सैन्यधाम गुनियाल गांव में लगभग बनकर तैयार हो गया है। इसमें फिनिशिंग वर्क चल रहा है। देखिए, हम किसी शहीद को वापस नहीं ला सकते, लेकिन उस शहीद का सम्मान करना, उसकी वीरता का व्याख्यान करना, ये हर देशवासी का कर्तव्य है। और अपने पिछले कार्यकाल में दिसंबर में एक शहीद सम्मान यात्रा हमने पूरे प्रदेश में निकाली थी, जिसमें 1734 शहीद परिवारों के आंगन की पवित्र मट्टी को लेकर हम आए थे। उससे उसका भूमि पूजन हमने राजनाथ सिंह जी ने किया था। और अभी चार माह पूर्व हमने 28 नदियों का जल उत्तराखंड की और उस मट्टी को लेकर जो अमर जवान ज्योति है उसके नीचे उसको प्रतिस्थापित किया। और जब इस कार्यक्रम में सीडीएस जनरल चौहान लेफ्टिनेंट जनरल सेवानिवृत्त गुरमीत सिंह जो हमारे महामहिम गवर्नर हैं, मैं स्वयं हमारे प्रदेश के अध्यक्ष, और वो वीर माताएं, वो वीर नारियां वहां पर थी, उनके हाथों से हमने उसको प्रतिस्थापित कराया। तो कुछ बहनें मुझसे चिपट कर रोने लग गई कि मंत्री जी आप जो काम कर रहे हो हमने कभी सोचा नहीं था। तो ये अपने आप में एक ये गौरव के क्षण थे। और हमारी चाहे दिल्ली की सरकार हो चाहे प्रदेश की सरकार हो, लगातार सैनिकों के कल्याण के लिए काम कर रही है। हमने जो हमारे गैलेंट्री अवार्डीज हैं उनकी पुरस्कार राशि को कई गुना हमने बढ़ा दिया है। अगर मैं पदक वाइज कहें वो भी दे सकता हूं आंकड़े। ऐसे हमारे जो डेकोरेशन पदक हैं उनकी पुरस्कार राशि को कहीं हमने कई गुना बढ़ा दिया है। इसी प्रकार जो हमारे सेकेंड वर्ल्ड वार की विडोज थी उनकी पेंशन पिछले 60 साल से चार हजार रुपया थी, आज धामी सरकार ने उसको बढ़ाकर दस हजार रुपये कर दिया है। हमने जो हमारे देखिए एक ट्रेंड है, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनना चाहता है, वकील का बेटा वकील बनना चाहता है, फौजी का बेटा फौज में जाना चाहता है।
जी जी।
हमने एक चीज और की, हमने कहा जो बच्चे हमारे, पहले क्या होता था कि जब बच्चा क्वालिफाई करने के बाद आईएमए एनडीए ज्वाइन करता रहा तब हम उसको पचास हजार रुपये देते थे। आज हमने कहा कि जो बच्चा रिटर्न क्वालिफाई कर लेगा उसको एक लाख रुपया कोचिंग के लिए हमारी धामी सरकार दे रही है, ये काम कर रहे हैं। इसी प्रकार जवानों की भर्ती के लिए प्री ट्रेनिंग वो देने का काम हमारी सरकार कर रही है। इसी प्रकार जो पूर्व सैनिक रिटायर्ड होकर आते हैं उनके लिए, क्योंकि आने के बाद आज कंप्यूटराइजेशन का ज़माना है, कंप्यूटर ट्रेनिंग देने का हमारी सरकार काम कर रही है। और मैं दावे के साथ कहता हूं, जिस दिन ये सैन्य धाम बनकर तैयार होगा, कभी आप मौका मिले तो देखिएगा, जिस प्रकार लोग बद्री, केदार, गंगोत्री, यमुनोत्री को देखने जाते हैं, इस धाम को देखने अवश्य आएंगे, क्योंकि धाम का मतलब एक पवित्र स्थान से होता है। अगर आपने बाबा जसवंत सिंह का नाम सुना होगा, जिन्होंने अकेले तीन सौ उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में नेफा में तीन, तीन सौ से अधिक चाइनीज को अकेले मारा था। बाबा जसवंत सिंह का मंदिर उसमें है, उसकी एंट्री पर बाबा हरभजन सिंह का मंदिर उसमें है। और देश के पहले सीडीएस जिन्होंने ये कहा था कि चाइना व पाकिस्तान हम पर एक साथ हमला कर रहे हैं, हमारी सेनाएं उनसे लड़ने में सक्षम हैं, और जो अचानक एक दुर्घटना में हमें छोड़कर चले गए, उसका जो मुख्य द्वार है जनरल बिपिन रावत के नाम पे हम बना रहे हैं। और आचार संहिता के तुरंत बाद जैसे प्रधानमंत्री जी का समय मिलेगा उनके कमलों से उसका लोकार्पण होगा। इस भाव के साथ हम सैन्य धाम को हम बना रहे हैं।
गणेश जी का जो भाव है वो अभी दिखाई दिया। शहीदों का जिक्र करते हुए शहीदों की विधवाओं का जिक्र करते हैं, उनकी माताओं का जिक्र करते हुए भावुक हो गए गणेश जी। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, उद्यान विभाग की बात करते हैं। उद्यान विभाग में सेब का जिक्र बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि हम हमारे पास में पश्चिम जो हिमाचल प्रदेश है उसे हम देखते हैं सेब में वो बहुत आगे है, उत्तराखंड थोड़ा सा पीछे रह रहा है, क्या वजह आपको देखते हैं?
देखिए देखिए कश्मीर व हिमाचल के बाद हम सेब के उत्पादन पर हम तीसरे स्थान पर हैं और आज जो हाई डेंसिटी का एप्पल हम लगा रहे हैं, एम नाइन, एक सौ ग्यारह सीडलिंग, हमारी सरकार का संकल्प है कि 2025 में जब हमारा राज्य 25 साल का होगा, हम अपने सेब के उत्पाद को हम दुगना करेंगे। पहले सेब जो है पाँच साल छः साल में फल देता था, आज एम नाइन जो है ढाई साल में फल दे रहा है। पहले साल में छः करीब छः किलो देता है, दूसरे साल में बाईस किलो देता है, उसके बाद चौबीस किलो फल दे रहा है। अभी जब एक बार मैं हमारी जो एप्पल की एक बेल्ट है रामगढ़ की, उसमें गया और जब मुझे वहाँ के किसानों ने बुलाया और उन्होंने अपने घरों के अंदर सेब दिखाया, कहने का साहब हमारा सेब उठ नहीं रहा है। और जब मैं, मेरा डायरेक्टर मेरे साथ में था, और जब मंडी के एमडी को मैंने फ़ोन किया, मैंने भाई इनका सेब क्यों नहीं उठा रहे हो? कहने का सर हमने इनका नौ हज़ार टन सेब उठा लिया है, पाँच हज़ार हम और उठा रहे हैं, लेकिन इनका उत्पाद इस बार इतना हो गया है। तो मैं आप नोट कर लीजिएगा, मैं आपके मंच पे कह रहा हूँ, 2025 में जब हम पहुँचेंगे हमारा सेब का उत्पाद दुगना होगा। इस दिशा में हमारी सरकार काम कर रही है। और आज जो हमारा हरसिल का सेब है, अगर शायद कभी आप हरसिल गए हो न हुए हों, आज हरसिल का जो हमारा सेब है उसको हम, उसके लिए हम पेटियों की अलग व्यवस्था कर रहे हैं। हरसिल का सेब इतना बढ़िया है कि उसकी क्वालिटी कश्मीर और हिमाचल से बहुत बेहतर है। और दूसरा देखने में क्या आता है कि जब सेब का उत्पाद होता है, कोल्ड स्टोरेज न होने के कारण, क्योंकि उस टाइम दाम सस्ता होता है, इसके लिए हमने एक एक हज़ार टन के कोल्ड स्टोरेज हमारी सरकार ने बनाए हैं ताकि सेब अपना उत्पाद करने के बाद उसमें रखे और जब प्राइस दाम बढ़े तो उसको मार्केट में दे और उसकी आय बढ़े।
जी जी।
इस दिशा में हमारी सरकार काम कर रही है।
सर, ऑर्गेनिक खेती की यहाँ पर काफ़ी संभावनाएं हैं, तो क्या ऑर्गेनिक खेती को लेकर भी आप कुछ कदम उठा रहे हैं?
देखिए, आज by default we are organic, क्योंकि हमारे यहाँ तो परंपरागत ऑर्गेनिक जो है उसमें है। आज हम 38 परसेंट ऑर्गेनिक हैं, दो लाख अड़तीस हज़ार हेक्टेयर में हम ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं। और जब किसी उत्पाद के आगे ऑर्गेनिक लग जाता है, मान लीजिए सपोज जो राजमा डेढ़ सौ रुपये किलो बिक रही है, वही जब ऑर्गेनिक हो जाती है तो तीन सौ रुपये की बिक जाती है। तो हमारी सरकार का संकल्प है कि जैसा कि मैंने कहा दो हज़ार दो लाख अड़तीस हज़ार हेक्टेयर में हम ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं। आज अड़तीस परसेंट खेती का जो है ऑर्गेनिक है। 2025 तक हम इसको पचास परसेंट लेकर जाएंगे। ये हमारी सरकार का संकल्प है और इसका मेधावी सरकार काम कर रही है।
सर, ग्राम्य विकास की भी बात बेहद ज़रूरी है, लेकिन जो मैदानी राज्य हैं वहाँ से कितनी बड़ी चुनौतियाँ हैं, क्योंकि हम पहाड़ों में देखते हैं छोटे-छोटे गांव हैं जहाँ पर शायद पचास घर हों, उतने भी नहीं होते हैं, तो वहाँ के विकास को लेकर के क्या क्या प्लानिंग है और कितनी बड़ी चुनौती है ऐसे इलाकों का vikas?
नहीं, देखिए, हमने एक मुख्यमंत्री जैसे प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना है, ग्रामीण सड़क योजना है, उसके तहत पर एक मुख्यमंत्री ग्रामीण सड़क योजना शुरू की है। जो बसावटें, जो क्षेत्र ग्रामीण सड़क योजना के, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के दायरे में नहीं आए थे, उसको हम उसके माध्यम से छूने का प्रयास कर रहे हैं। इसी प्रकार मैं माननीय गृह मंत्री जी का, प्रधानमंत्री जी का आभार व्यक्त करना चाहता हूँ, जो वाइब्रेंट विलेज योजना है, इसके लिए हमारे पिथौरागढ़, उत्तरकाशी और चमोली जिले के इक्यावन गांवों का जिसके लिए 504 करोड़ रुपए स्वीकृत हुआ है और अभी एक सौ बहत्तर करोड़ रुपया सैंतालीस योजना हमारी स्वीकृत हो चुकी हैं, क्योंकि आचार संहिता लग चुकी थी तो काम रुका, इसके तुरंत बाद उन पर काम शुरू हो जाएगा। तो मैंने कहा कि चाहे हमारी दिल्ली की सरकार हो, चाहे प्रदेश की सरकार हो, हमारा ये मानना है कि अगर गांव मजबूत होगा तो देश मजबूत होगा। इन योजनाओं के माध्यम से हम अपने ग्रामीण क्षेत्रों को मजबूत करने का काम कर रहे हैं।
सर, लखपति दीदी योजना पे भी मैं आपसे बात करना चाहूंगी। प्रधानमंत्री की योजनाओं में काफी बड़ी ये योजना है, उत्तराखंड में इसकी किस तरह की स्थिति है?
मैंने कहा ना कि आज पाँच लाख पाँच हजार से अधिक बहनें हमारी इस योजना के माध्यम से हमसे जुड़ी हैं। और मैं आपको एक उदाहरण बताना चाहूँगा। ये बात दो साल पहले की है, तब मोदी सरकार को आठ साल हुए थे और एक स्वयं सहायता समूह के कार्यक्रम में उधम सिंह नगर में मैं जब था तो मैंने एक अनपढ़ बहन को खड़ा किया। मैंने कहा, बेटा आप ये बताओ कि आपको आठ साल में कुछ फर्क नजर आया? तो उस बहन का, उस बेटी का ये जवाब था कि पहले जब हमें पैसे की आवश्यकता होती थी, हम अपने पति की ओर देखते थे, अपने पिता की ओर देखते थे, अपने भाई की ओर देखते थे, अपनी माँ की ओर देखते थे। आज समूह के माध्यम से हम इतने मजबूत हो गए हैं कि हम एक लाख रुपए तक खर्च कर सकते हैं। और अभी तक हमने बयानवे हजार बहनों को लखपति दीदी बनाया है और 2025 में जब हमारा राज्य 25 साल का होगा, हमारा लक्ष्य है कि हम सवा लाख बहनों को लखपति दीदी बनाएंगे, लेकिन जिस गति से हम कर रहे हैं हम इस लक्ष्य से आगे जाने वाले हैं।
गणेश जी, आप, अब 24 साल का उत्तराखंड हो गया करीब, आप 25 साल का आप जिक्र कर रहे हैं बार बार, लेकिन मैं जानना चाहता हूं इन 24 सालों में हम कितना आगे बढ़े हैं। हम पॉलिटिक्स में नहीं पढ़ना चाहता हूं इनकी सरकार उनकी सरकार, लेकिन आपके हिसाब से मैं जानना चाहता हूं कितना आगे बढ़े और कहां पर इन्हें होना चाहिए था इस राज्य को 24 साल बाद।
देखिए देखिए, इस 24 साल में चाहे हमारी सरकार रही हो, चाहे कांग्रेस की सरकार रही हो, देश प्रदेश ने बहुत तरक्की की है। आप ज़्यादा दूर मत जाइए, छोटा सा उदाहरण मैं दे रहा हूँ।
जी।
पहले जोली ग्रांट से एयर कनेक्टिविटी जो आज हमें मिली है, पहले उत्तर प्रदेश के सामने पर हमारी कनेक्टिविटी नहीं थी। हम उत्तर प्रदेश जाते तो हावड़ा ट्रेन में बैठकर जाया करते थे रात को यहाँ से,
बिल्कुल।
और आज चौदह फ्लाइट यहाँ से चल रही हैं। आज कर्णप्रयाग तक रेल पहुँचने अगर जा रही है तो उसका श्रेय डबल इंजन की सरकार को जाता है, प्रधानमंत्री जी को जाता है। आज केदारनाथ दो हज़ार तेरह की आपदा के बाद अगर आप केदारनाथ का स्वरूप अगर आप आज गए होंगे, क्या स्थिति थी, आज उस केदारनाथ को संवारने का काम किया है तो केंद्र की सरकार की मदद से हमारी सरकार ने किया है। और आज टूरिस्ट इतना आ रहा है, आप रोज अखबारों में पढ़ रहे होंगे, हमसे संभल संभल सारी व्यवस्थाएं चरमरा जा रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसी प्रकार मानस खंड, अभी प्रधानमंत्री जी चुनाव से पहले कुमाऊं में आए थे, उस रैली का संयोजक मैं था, और वहां के लोगों के फोन आते हैं, साहब यहाँ पे इतना टूरिस्ट आ रहा है। बल्कि एक दिन तो एक मेरे से मजाक कर रहा, जोशी जी मेरा घर वहीं पे है, कहना जोशी जी यहाँ पर एक होटल बना लीजिए आप, तो एक उदाहरण दे रहा हूँ।
जी जी।
तो कहने का तात्पर्य आज टूरिज्म के क्षेत्र में, और दूसरा आज इन्वेस्टर समिट के माध्यम से जो सुविधाएं हमारी सरकार दे रही है, धामी सरकार, और प्रधानमंत्री ने जो आह्वान किया है, अगर आपको ध्यान होगा इन्वेस्टर समिट में मोदी जी ने कहा था कि जो लोग विदेश ब्याह शादी करने के लिए जाते हैं वहां जाना छोड़ दें, उत्तराखंड में आएं। और आज उत्तराखंड को डेस्टिनेशन मैरिज के क्षेत्र में एक स्थान मिल रहा है। आज कई लोग यहाँ पर इस प्रकार के रिजोर्ट बना रहे हैं और लोग उसमें ब्याह शादियों के लिए भी आ रहे हैं। और निश्चित ही आने वाले समय में टूरिज्म और एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर इस प्रदेश की रीढ़ होगा। हालांकि राज्य बनने के बाद खेती का क्षेत्रफल घटा है, मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है, लेकिन हमारा उत्पाद बढ़ा है, ये भी मैं कहना चाहता हूं।
बिल्कुल, तो एक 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 और सवाल पॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ मैं ले लेता हूँ। पांचों सीटें जीत रहे हैं और अब की बार 400 पार वह सिर्फ नारा है भैया, 400 सीटें जीतने जा रहे हैं, गणेश जोशी से मैं समझना चाहता हूँ।
देखिए, सबसे पहला सवाल तो उत्तराखंड की पांचों की पांचों सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतने जीत चुकी है, मोदी जी की झोली में डाल चुकी है। और देश के अंदर जो 400 पार का नारा और फिर एक बार मोदी सरकार का नारा जो भारतीय जनता पार्टी ने दिया है वो साकार होने जा रहा है। और चार तारीख को आप लड्डू खाने आइएगा, इन्वाइट मैं आपको कर रहा हूँ।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। गणेश जोशी दिल से बोलते हैं, भावनाओं को व्यक्त कर किया आपने, अपनी प्लानिंग बताई अपने विभाग की। बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर इस कार्यक्रम आने के लिए।
नमस्कार।
बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला है। Zee Uttar Pradesh उत्तराखंड के editor Ramesh Chandra sir, sir please आप मंच पर आए, उसके बाद सम्मानित करेंगे और उसके बाद क्योंकि कुछ और पैनल भी हमारे साथ होंगे, लेकिन बहुत शुक्रिया सर आपका, आप हमारे साथ यहाँ इस कार्यक्रम का हिस्सा बने और उनके विभाग को लेकर चाहे कृषि और उद्यान की बात की जाए, ग्राम्य विकास, सैनिक कल्याण मंत्री हैं, तो किस तरह का विजन है और किस तरह से कार्य कर रही है सरकार इन विभागों में, यही जानने की हमारी कोशिश रही इस पैनल के जरिए। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने कीमती वक्त हमारे लिए निकाला है, बहुत शुक्रिया।